प्यारे बच्चों, नमस्कार। आशा है कि आप सब अपने परिवार सहित स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। आज हम आपकी कक्षा 10 की राजनीति विज्ञान की पुस्तक लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो के सातवें पाठ लोकतंत्र के परिणाम पर चर्चा करेंगे। बच्चों, अवश्य ही आपके मन में यह सवाल उत्पन्न होता होगा कि लोकतंत्र क्या करता है अथवा यह कि लोकतंत्र से प्राय किन परिणामों की हम आशा करते हैं। साथ ही आपके मन में यह सवाल भी उठता होगा कि क्या वास्तविक जीवन में लोकतंत्र इन उम्मीदों को पूरा करता है। आप यह भी अवश्य ही जानना चाहते होंगे कि लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन कैसे करें। इस पाठ में हम इन्हीं सब प्रश्नों का उत्तर तलाशने का प्रयास करेंगे। हम इस बात पर भी ध्यान देंगे कि विभिन्न मामलों में लोकतंत्र से कैसे परिणाम वांछित हैं और वास्तविक धरातल पर क्या परिणाम आते हैं। इसके लिए हम लोकतंत्र के विभिन्न पहलुओं जैसे शासन के विभिन्न स्वरूप, आर्थिक कल्याण, समानता, सामाजिक अंतर और टकराव तथा आखिर में आज़ादी और स्वाभिमान जैसे मामलों पर ध्यान देंगे। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं इस पाठ पर अपनी विस्तृत चर्चा। बच्चों, सबसे पहले हम इस बात पर विचार करते हैं कि लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन कैसे करें। आप जानते हैं कि लोकतंत्र शासन की अन्य व्यवस्थाओं से बढ़िया है। तानाशाही और अन्य व्यवस्थाएँ ज़्यादा दोषपूर्ण हैं। कम से कम पाँच कारण ऐसे हैं जिनकी वजह से हम लोकतंत्र को अन्य शासन व्यवस्थाओं से बेहतर मानते हैं, और वे कारण हैं। पहला कारण, लोकतंत्र नागरिकों में समानता को बढ़ावा देता है। दूसरा कारण, लोकतंत्र व्यक्ति की गरिमा को बढ़ाता है। तीसरा कारण, लोकतंत्र से फैसलों में बेहतरी आती है। चौथा, लोकतंत्र टकरावों को टालने और संभालने का तरीका देता है। और पांचवा, लोकतंत्र में गलतियों को सुधारने की संभावना होती है। सैद्धांतिक रूप से यह पाँचों बातें लोकतंत्र के गुण या अच्छाइयाँ हैं, लेकिन आपके मन में यह सवाल भी उत्पन्न होता होगा कि क्या यह सब अच्छी बातें लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में वास्तव में लागू हो पाती हैं।
बच्चों, यदि आप अपने आसपास के लोगों से बात करें तो पाएँगे कि अधिकांश लोग अन्य किसी भी शासन व्यवस्था की तुलना में लोकतंत्र को पसंद करते हैं। लेकिन लोकतांत्रिक शासन के कामकाज से संतुष्ट होने वालों की संख्या उतनी बड़ी नहीं होती है। इसलिए हमारे सामने एक दुविधा उत्पन्न होती है। सैद्धांतिक रूप में तो लोकतंत्र को अच्छा माना जाता है, परंतु वास्तव में लोकतंत्र के परिणामों पर अधिक से अधिक चिंतन करना अनिवार्य है। क्या केवल नैतिक कारणों से ही लोकतंत्र को पसंद किया जाता है, या फिर लोकतंत्र के समर्थन के पीछे कुछ युक्तिपरक कारण भी हैं? क्या कारण है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था वाले अलग-अलग देशों में लोकतंत्र के परिणाम भी अलग-अलग दिखाई देते हैं? बच्चों, आज दुनिया के 100 से भी अधिक देशों में किसी न किसी तरह की लोकतांत्रिक व्यवस्था है। इन सभी देशों में कुछ एक समान बातें दिखाई देती हैं, जैसे इन सब का एक औपचारिक संविधान है, इनके यहाँ चुनाव होते हैं और राजनीतिक दल भी हैं। साथ ही वे अपने नागरिकों को कुछ बुनियादी अधिकारों की गारंटी भी देते हैं। लोकतंत्र के ये तत्व तो अधिकतर देशों में समान हैं, पर सामाजिक स्थिति, अपनी आर्थिक उपलब्धि और अपनी संस्कृतियों के मामले में ये देश एक दूसरे से काफी अलग-अलग हैं। इसी कारण से इन अलग-अलग देशों में लोकतंत्र के भिन्न-भिन्न परिणाम प्राप्त होते हैं। एक लोकतांत्रिक देश में जो उपलब्धि हो, जरूरी नहीं कि वह दूसरे लोकतांत्रिक देश में भी हो। वह हो सकता है वहाँ उपलब्धि ना दिखाई दे, वह किसी कमी के रूप में भी वहाँ दिखाई दे सकती है। बच्चों, अब आप अवश्य ही सोचने लगे होंगे कि ऐसी परिस्थिति में लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन कैसे किया जाए। कई बार हम लोकतंत्र को सभी समस्याओं का समाधान मान लेते हैं। लोकतंत्र के प्रति अपनी दिलचस्पी और दीवानगी के चलते प्राय हम यह कह बैठते हैं कि लोकतंत्र सभी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समस्याओं का समाधान कर सकता है, और जब हमारी कुछ उम्मीदें पूरी नहीं होती तो हम लोकतंत्र की अवधारणा को ही दोष देने लगते हैं। हम यह संदेह करने लगते हैं कि क्या हम वास्तव में लोकतांत्रिक व्यवस्था में ही रह रहे हैं। तो बच्चों, यहाँ आपको ध्यान रखना होगा कि लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन कोई साधारण कार्य नहीं है। लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन करते समय आपको कई बातों का ध्यान रखना होगा। लोकतंत्र के परिणामों के बारे में सावधानी पूर्वक विचार करने की दिशा में पहला कदम यही है कि हम पहले यह माने कि लोकतंत्र शासन का एक स्वरूप भर है। यह कुछ चीजों को प्राप्त करने का वातावरण तो तैयार कर सकता है, परंतु उस वातावरण के अनुसार नागरिकों को स्वयं अपना लक्ष्य प्राप्त करना पड़ता है।
लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन करते समय ध्यान रखने वाली दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि लोकतंत्र का उन अनेक चीज़ों से कोई विशेष महत्व नहीं होता जिनको नागरिकों द्वारा महत्वपूर्ण समझा जाता है। तीसरी ध्यान रखने योग्य बात यह है कि लोकतंत्र हमारी सभी सामाजिक बुराइयों को मिटा देने वाली जादू की छड़ी भी नहीं है। लेकिन कुछ ऐसी बातें अवश्य हैं जिनकी अपेक्षा हर लोकतांत्रिक व्यवस्था से की ही जाती है। बच्चों, लोकतंत्र के परिणामों का मूल्यांकन हम इन पाँच आधारों पर कर सकते हैं। पहला है उत्तरदायी, जिम्मेवार और वैध शासन। दूसरा है आर्थिक समृद्धि और विकास। तीसरा है असमानता और गरीबी में कमी। चौथा है सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य। और पांचवा है नागरिकों की गरिमा और आज़ादी। तो बच्चों, हम सबसे पहले उत्तरदायी, जिम्मेदार और वैध शासन के आधार पर लोकतंत्र के परिणामों का परीक्षण करते हैं। बच्चों, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें लोकतंत्र को पूरा करना ही चाहिए। ऐसी चीज़ों में सबसे महत्वपूर्ण बात है कि लोगों को अपना शासक चुनने का अधिकार होना चाहिए और शासकों पर उनका नियंत्रण भी बने रहना चाहिए। साथ ही लोग इस बात में सक्षम हो कि वे वक्त, ज़रूरत और यथासंभव सरकार के निर्णय प्रक्रिया में भागीदारी करने में सक्षम हो, जिससे कि लोगों के प्रति उत्तरदायी सरकार बन सके और सरकार लोगों की जरूरतों और उम्मीदों पर ध्यान दे। इन बातों को आधार मानकर यदि हम लोकतंत्र का मूल्यांकन करें तो हमें कुछ संस्थाओं और व्यवहारों पर गौर करना होगा, जो कि ये हैं। इनमें से पहला है नियमित और निष्पक्ष चुनाव। दूसरी है प्रमुख नीतियों और नए कानूनों पर खुली सार्वजनिक चर्चा। और तीसरी है सरकार तथा इसके कामकाज के बारे में जानकारी पाने का, नागरिकों को सूचना पाने का अधिकार। बच्चों, इन पैमानों पर लोकतांत्रिक शासकों का रिकॉर्ड मिला जुला रहा है। दो बातों में लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ अधिक सफल रही हैं। उनमें से पहली है नियमित और निष्पक्ष चुनाव और दूसरी है खुली सार्वजनिक चर्चा के लिए उपयुक्त स्थितियाँ बनाना। किंतु ऐसे दो मामले भी हैं जिनमें लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं का रिकॉर्ड अधिक अच्छा नहीं रहा है। वे दो मामले हैं, ऐसे चुनाव कराना जिसमें सबको अवसर मिले और दूसरा मामला है हर फैसले पर सार्वजनिक बहस कराना। इसी प्रकार नागरिकों के साथ सूचनाओं को साझा करने के मामले में भी उनका रिकॉर्ड खराब रहा है। लेकिन जब इनकी तुलना हम गैर लोकतांत्रिक शासनों से करते हैं तो इन क्षेत्रों में भी उनका प्रदर्शन बेहतर ही ठहरता है।
बच्चों, इसके अतिरिक्त एक व्यापक धरातल पर लोकतांत्रिक सरकारों से यह आशा करना उचित ही है कि वे लोगों की जरूरतों और मांगों का ध्यान रखने वाली हों और कुल मिलाकर भ्रष्टाचार से मुक्त शासन दें। लेकिन बच्चों, इन दो मामलों में भी लोकतांत्रिक सरकारों का रिकॉर्ड प्रभावशाली नहीं है। हम आमतौर पर देखते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ प्राय लोगों की आवश्यकताओं पर ध्यान नहीं देती। नेताओं और अधिकारियों के भ्रष्टाचार के आम किस्से भी इस बात की गवाही देते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ भी भ्रष्टाचार की बुराई से मुक्त नहीं हैं। लेकिन हमें यह भी याद रखना चाहिए कि गैर लोकतांत्रिक सरकारों में तो भ्रष्टाचार और लोगों की जरूरतों के प्रति असंवेदनशीलता और भी अधिक है। बच्चों, आपको यह समझना चाहिए कि एक मामले में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था निश्चित रूप से अन्य शासन व्यवस्थाओं से बेहतर है और वह श्रेष्ठता इस बात में है कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था एक वैध शासन व्यवस्था है। इसमें अनेक कमियाँ हो सकती हैं, जैसे कि यह काम करने में देरी कर सकती है, यह कम कार्यकुशल हो सकती है, इसमें भ्रष्टाचार हो सकता है, यह लोगों की जरूरतों को कुछ हद तक अनदेखी भी कर सकती है। लेकिन लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था लोगों की अपनी शासन व्यवस्था है। इसी कारण पूरी दुनिया में लोकतंत्र के विचार के प्रति जबरदस्त समर्थन का भाव है। दक्षिण एशिया में हुए सर्वेक्षण से यह स्पष्ट है कि यह समर्थन लोकतांत्रिक शासन वाले देशों में तो है ही, अपितु उन देशों में भी है जहाँ लोकतांत्रिक सरकारें नहीं हैं। वहाँ भी लोग अपने द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों का शासन चाहते हैं। वे यह भी मानते हैं कि लोकतंत्र उनके देश के लिए उपयुक्त है। अपने लिए समर्थन पैदा करने की लोकतंत्र की क्षमता भी लोकतंत्र का ही एक परिणाम है और इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती। बच्चों, हमें यहाँ इसी से संबंधित एक और पहलू पर भी विचार करना चाहिए। आमतौर पर यह कहा जाता है कि लोकतांत्रिक सरकार कम कार्यकुशल और कम प्रभावी होती है क्योंकि यह निर्णय लेने में देरी लगाती है। एक गैर लोकतांत्रिक सरकार लोगों से बिना पूछे ही और उनकी इच्छा को बिना ध्यान में रखे ही फैसला ले लेती है, इसलिए वह तेजी से फैसले कर लेती है। लेकिन यह ऐसे फैसले भी ले सकती है जिन्हें लोग स्वीकार ही ना करें और तब ऐसे फैसलों से परेशानी हो सकती है। इसकी तुलना में लोकतांत्रिक सरकार सारी प्रक्रिया को पूरा करने में अधिक समय ले सकती है, लेकिन क्योंकि इसने पूरी प्रक्रिया को माना है, इसलिए इस बात की अधिक संभावना होती है कि लोग उसके फैसलों को मानेंगे और वे अधिक प्रभावी होंगे। इस प्रकार लोकतंत्र में फैसला लेने में जो समय लगता है वह व्यर्थ नहीं जाता।
बच्चों, लोकतंत्र में पारदर्शिता भी होती है। लोकतंत्र में यह व्यवस्था होती है कि फैसले कुछ कायदे कानून के अनुसार ही होंगे और अगर कोई नागरिक यह जानना चाहे कि फैसले लेने में नियमों का पालन हुआ है या नहीं तो वह इसका पता भी कर सकता है। उसे न केवल यह जानने का अधिकार है, बल्कि उसके पास इसके साधन भी उपलब्ध हैं। यह बात प्राय गैर लोकतांत्रिक देशों में नहीं पाई जाती। इसलिए जब हम लोकतंत्र के परिणामों पर गौर कर रहे हैं तो यह उम्मीद करना उचित है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में ऐसी सरकार का गठन होगा जो कायदे कानून को मानेगी और लोगों के प्रति जवाबदेह होगी। हम यह उम्मीद भी कर सकते हैं कि लोकतांत्रिक सरकार नागरिकों को निर्णय प्रक्रिया में हिस्सेदार बनाने और खुद को उनके प्रति जवाबदेह बनाने वाली कार्यविधि भी विकसित कर लेती है। बच्चों, अब हम लोकतंत्र के परिणामों के मूल्यांकन की दूसरी कसौटी पर विचार करते हैं और वह है आर्थिक समृद्धि और विकास। यदि लोकतांत्रिक शासन में अच्छी सरकार की उम्मीद की जाती है तो उससे विकास की उम्मीद करना क्या उचित नहीं है? जब हम 1950 से 2000 के बीच के सभी लोकतांत्रिक शासनों और तानाशाहियों के कामकाज की तुलना करते हैं तो हम पाते हैं कि आर्थिक समृद्धि के मामले में तानाशाहियों का रिकॉर्ड कुछ बढ़िया है। उच्चतर आर्थिक समृद्धि हासिल करने में लोकतांत्रिक शासन की यह अक्षमता हमारे लिए चिंता का कारण है, पर अकेले इसी कारण से लोकतंत्र को समाप्त नहीं किया जा सकता। आर्थिक विकास कई कारकों पर निर्भर करता है, जैसे देश की जनसंख्या के आकार, वैश्विक स्थिति, अन्य देशों से सहयोग और देश द्वारा तय की गई आर्थिक प्राथमिकता आदि। इसलिए केवल किसी देश में लोकतंत्र होने मात्र से उसमें आर्थिक विकास के उच्चतम स्तर की अपेक्षा करना व्यावहारिक नहीं है। तानाशाही वाले कम विकसित देशों और लोकतांत्रिक व्यवस्था वाले कम विकसित देशों के बीच का अंतर बेहद मामूली है। आप विभिन्न देशों में आर्थिक विकास की दरें तालिका को देख सकते हैं। इस तालिका से स्पष्ट है कि सभी लोकतांत्रिक शासन वाले देशों में विकास दर तीन दशमलव नौ पाँच प्रतिशत है, जबकि सभी तानाशाहियों में विकास दर चार दशमलव चार दो प्रतिशत रही है। स्पष्ट है कि लोकतांत्रिक शासनों की तुलना में तानाशाहियों में विकास दर अधिक है, लेकिन साथ ही यह भी स्पष्ट है कि तानाशाही वाले गरीब देश में विकास दर चार दशमलव तीन चार प्रतिशत और लोकतंत्र वाले गरीब देशों में चार दशमलव दो आठ प्रतिशत है, अर्थात इन दोनों में कोई विशेष अंतर नहीं है। हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस मामले में लोकतांत्रिक व्यवस्था तानाशाही से ना पिछड़े। तानाशाही और लोकतांत्रिक शासन वाले देशों के आर्थिक विकास दर में अंतर भले ही अधिक हो, लेकिन इसके बावजूद लोकतांत्रिक व्यवस्था का चुनाव ही बेहतर है, क्योंकि इसके अनेक सकारात्मक लाभ भी हैं। तो बच्चों, अब हम आते हैं आपके पसंदीदा भाग प्रश्नोत्तरी पर। तो हो जाइए तैयार, आपके लिए है पहला प्रश्न। इनमें से कौन सी एक बात लोकतंत्र की अच्छाइयों में शामिल नहीं है? और आपके विकल्प हैं क, यह नागरिकों में समानता को बढ़ावा देता है, ख, यह व्यक्ति की गरिमा को बढ़ाता है, ग, इससे फैसलों में बेहतरी आती है, और घ, यह उच्च जीवन स्तर की गारंटी देता है। तो बच्चों बताइए क्या है इसका सही उत्तर? जी हाँ, ठीक कहा आपने, इसका सही उत्तर है घ, लोकतंत्र उच्च जीवन स्तर की गारंटी नहीं देता है। तो चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। ये प्रश्न कथन और कारण के रूप में है। तो कथन जिसे ए से व्यक्त करेंगे वो कहता है अलग-अलग लोकतांत्रिक देशों में लोकतंत्र के परिणाम अलग-अलग होते हैं। और कारण आर कह रहा है लोकतंत्र के मूल तत्व तो अधिकतर देशों में समान हैं, पर सामाजिक स्थिति, अपनी आर्थिक उपलब्धि और अपनी संस्कृतियों के मामले में ये देश एक दूसरे से काफी अलग हैं। और आपके सामने विकल्प हैं क, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। ख, ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। और ग, ए सही है लेकिन आर गलत है। और घ, ए गलत है लेकिन आर सही है। तो बच्चों बताइए क्या है इस सवाल का सही जवाब? जी हाँ, सही कहा आपने, इसका सही जवाब है क, अर्थात ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। तो बच्चों अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। पारदर्शिता का अर्थ है, और अब आपके सामने विकल्प हैं क, यदि कोई नागरिक यह जानना चाहे कि फैसले लेने में नियमों का पालन हुआ है या नहीं तो वह उसका पता कर सकता है। उसे न केवल यह जानने का अधिकार है बल्कि उसके पास इसके साधन भी उपलब्ध हैं। ख, भ्रष्टाचार का ना होना, ग, सरकारी धन की बर्बादी रोकना और घ, कानून के समक्ष समानता। तो बच्चों बताइए क्या है इसका सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इसका उत्तर है क। तो बच्चों आइए चलें अगले प्रश्न पर।
लोकतंत्र में अनेक कमियाँ होने के बावजूद लोकतंत्र की सबसे बड़ी अच्छाई है, अब आपके विकल्प हैं, क, यह वैध शासन व्यवस्था है। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था लोगों की अपनी शासन व्यवस्था है। ख, यह उच्च आर्थिक विकास को सुनिश्चित करता है। ग, इसमें भ्रष्टाचार समाप्त हो जाता है। घ, इसमें फैसले तेज़ी से होते हैं। तो बच्चों बताइए, क्या है इसका सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इसका सही उत्तर है क। तो आइए बच्चों, चलें आज के अंतिम प्रश्न पर। कथन एक कह रहा है, सभी तानाशाहियों में सभी लोकतांत्रिक शासन वाले देशों की तुलना में आर्थिक विकास की दर अधिक रही है। और कथन दो कहता है, तानाशाही वाले गरीब देश और लोकतंत्र वाले गरीब देश आर्थिक विकास की दर की दृष्टि से लगभग समान स्तर पर हैं। और आपके सामने विकल्प हैं, क, कथन एक और दो दोनों सही हैं, ख, कथन एक सही है, दो गलत है, ग, कथन एक गलत है, दो सही है, और घ, कथन एक तथा दो दोनों ही गलत हैं। तो बच्चों बताइए क्या है इसका सही उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, इस सवाल का सही उत्तर है क, यानी कथन एक और दो दोनों सही हैं। तो बच्चों, आपकी दसवीं कक्षा की राजनीतिक विज्ञान की पुस्तक के सातवें अध्याय लोकतंत्र के परिणाम पर होने वाली आज की चर्चा को हम यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आपको आज की चर्चा रुचिकर और उपयोगी लगी होगी। अगले अंक में आपसे फिर चर्चा होगी। तब तक के लिए नमस्कार।